हेलो व्यूअर्स तो आज मैं आपको अपनी शॉपिंग शेयर कर रही हूँ जो मैंने ऑनलाइन की हुई है Flipkart से। तो वहाँ से मैंने कुछ पॉट्स मंगाए हैं और कुछ Winter के सीड। तो थोड़ा सा आपको मेरा वीडियो न कम दिखाई दिए, धुंधला दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही अंधेरा हो रखा है बारिश होने की वजह से। तो ये मैंने Flipkart से मंगवाए हैं कुछ पॉट। चलिए देखते हैं, पैकेजिंग तो इसकी बहुत अच्छी की हुई है। ये मुझे एक सौ अस्सी रुपये में पाँच, सॉरी छः पॉट भरे हुए हैं, यानी समझ लीजिए तीस रुपये का एक पॉट है। मुझे कुछ कलरफुल पॉट चाहिए थे, मेरे पास बहुत सारे हैं ना, आप देख सकते हैं पीछे है ना एक ही कलर के पॉट हैं। तो ये मैंने कुछ अलग मंगवाए हैं। उन्होंने कहा था आठ आठ इंच के पॉट हैं, तो खोलकर देखते हैं ये साइज में कितने हैं और इसका कलर कैसा है। दिखने में तो बहुत मजबूत लग रहे हैं और पैकेजिंग में कहूँ तो उनकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है, यानी आप देख सकते हैं मुझे कितना जोर लगाना पड़ रहा है। तो आज ही डिलीवरी हुई थी Flipkart से, मैंने सोचा आपके साथ दिखाती हूँ, आपको भी आइडिया आ जाएगा कि कौन से पॉट्स मंगाएं। ये मैंने अपने Winter प्लांट्स के लिए मंगाए हैं, आप चाहें तो इनको इंडोर भी लगा सकते हैं। छः कलर मुझे मिले हैं, येलो, मरून, ग्रीन, शायद इतना आपको दिखाई नहीं दे रहा हो मोबाइल में, लेकिन बहुत ही अच्छे हैं। पैकेजिंग तो मैं कहूँगी खोलने में मुझे बहुत टाइम लग गया। छोटे से हैं लेकिन कलर भी बहुत अच्छे हैं, मजबूत भी अच्छे हैं और मैं कहूँ कहूँगी तो डिज़ाइन भी बहुत अच्छे हैं। प्यारे प्यारे से छोटे छोटे से पॉट हैं, मुझे तो बहुत अच्छे लगे। तीस रुपये में कोई ख़राब नहीं है। आप देख सकते हैं जो मेरे पीछे पॉट पड़े हैं उनको मैंने साठ साठ रुपये में ख़रीदा है और वो भी ऐसे ही हैं आठ इंच के पॉट। और ये भी मुझे उन्होंने बोला था आठ इंच के पॉट हैं। तो चलिए मेरे पॉट तो बढ़िया निकले। Winter के लिए मैंने कुछ सीड भी मंगाए हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। अगर आपको ये पॉट्स ख़रीदने हैं तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, तो मैं साइड में इसका लिंक शेयर करके देखूँगी। देखते अभी इन्होंने जो साइज़ बोला था वो है कि नहीं। बिल्कुल आठ इंच लिखा हुआ था और आठ इंच ही इनकी साइज साइज है। अगर यहाँ से भी मापूँगी तो बिल्कुल आठ इंच है, इसलिए मैं इंच टेप लेके बैठी थी कि कहीं ऐसा ना हो फिर कम मिल जाए मुझे पॉट और मैं फिर रिटर्न कर दूँगी अगर मुझे छोटे लगेंगे। लेकिन तीस रुपये में बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल छोटे पॉट नहीं हैं। मैं सोच रही हूँ ऐसे छः और मंगा लूँगी अपने Winter के प्लांट के लिए। तो चलिए अब मैं सीड देखती हूँ कैसे निकलते हैं। तो इनको भी मैंने Flipkart से ही मंगाया है, खोल कर देखते हैं। मीशो से मैंने करीबन मैं कहूँगी पंद्रह दिन पहले सीड मंगवाए थे। इसके तो मैंने बता दिया एक सौ अस्सी रुपये, लेकिन ये मुझे मिले हैं ढाई सौ। अब ये होता है सस्ता माल, यानी मरने वाला माल कभी भी लेना नहीं चाहिए। मीशो से मैंने एक सौ दस या एक सौ बीस मुझे याद नहीं है मैंने सीड मंगवाए थे।
चालीस तरह के सीड, जिसमें से दो ही सीड चले, एक डेलिया का, एक गुलदाउदी का। लेकिन यहाँ पर मुझे बिल्कुल आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, थोड़ा सा वीडियो पता नहीं क्यों ऐसा निकला है। चालीस तरह के सीड मिले हैं। मैं पाँच से छः साल हो गए हैं, मैं Flipkart से सीड मंगाती हूँ, हर बार मुझे अच्छे मिलते हैं, थोड़े महंगे होते हैं, यानी ढाई सौ के मैं कहूँगी दो सौ साठ रुपये के हैं, पर बहुत ही अच्छे होते हैं। मैं कहती ना सस्ते के चक्कर में मर गए, वो ही हुआ। एक सौ बीस रुपये मेरे पानी में गए मीशो से जो मैंने मंगवाए थे, एक भी सीड मेरा नहीं चला। लेकिन इनको मैं खोल कर दिखाती हूँ, उनकी क्वांटिटी में जितनी आई थी ना, चार चार पाँच पाँच सीड है। लेकिन Flipkart से जो मैं मंगाती हूँ ना, करीबन मैं कहूँगी एक एक में तो आराम से मुझे पचास से साठ मिल जाते हैं। डेलिया के बीस पच्चीस मिलते हैं, लेकिन बाकी मेरे सीड बहुत सारे होते हैं। तो चलिए खोल कर देखते हैं, मैं भी खोल के देखती हूँ कि आखिर इसमें कौन से सीड हैं, क्योंकि हर बार अलग अलग तरह के सीड आते हैं। लेकिन जर्मिनेशन की बात करूँ, एट्टी से नाइन्टी नहीं हंड्रेड में कहूँगी, जितने भी मैं सीड लगाती हूँ, चालीस तरह के सीड लगाती हूँ, चालीस के चालीस उग जाते हैं। इतने सीड हो जाते हैं ना, मुझे पड़ोसियों को बांटने पड़ते हैं, क्योंकि इतने गमले भी नहीं होते। यानी मैं कहूँगी हंड्रेड परसेंट उनका मुझे यानी जर्मिनेशन रिजल्ट मिलता है। तो बहुत सारी सीड आए हैं, पेंसी है, पिटूनिया है, फ्लॉक्स है, डॉग फ्लावर है, स्वीट एलिसम है, आप देख सकते हैं कितने सारे हैं, बहुत सारे। इसमें विंटर और सरमा समर के दोनों ही हैं, जैसे कोचिया भी है, गोम्फिना है, तो बहुत सारे हैं। लुपिन हुआ, मेरी गोल्ड हुआ, फ्रेंच मेरी गोल्ड हुआ, इतने सारे तो आए हैं ना जो अलग अलग मस्त मस्त आए हैं, मैंने अभी लगाए भी नहीं है। जैसे कैबिज करके एक आया है, मैंने नर्सरी में देखा हुआ है पौधा, कभी लगाया नहीं है, तो कुछ कैबिज करके से लिखा हुआ है, तो वो बहुत सारे अच्छे अच्छे सीड हैं। तो अगर आपको सीड और मैं कहूँगी गमलों का चाहिए ना, ख़रीदने हो तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको इसका लिंक नीचे दे दूँगी। अगर आपको चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं बिल्कुल बता दूँगी। लेकिन एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताऊँगी, ये सीड हंड्रेड परसेंट जर्मिनेशन करते हैं, ये मेरी गारंटी है, बहुत अच्छे निकलते हैं और सीड तो बहुत अच्छे होते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ कमेंट करके ज़रूर बताइए। थोड़ा सा वीडियो कम दिखाई देगा क्योंकि आज मेरी बेटी मेरा वीडियो निकाल रही है, तो शायद उसको इतना पता नहीं चल रहा है कि वीडियो कैसे निकालूं, इसकी वजह से थोड़ा धुंधला लग रहा है। तो कुछ नहीं, ओके, कोई बात नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल मत भूलिएगा। यानी आप भी ये ख़रीद कर सकते हैं विंटर के प्लांट्स। एक मुझे सीडलिंग पाँच रुपए की मिली है, बहुत बहुत अच्छे सीडलिंग है और बहुत ही अच्छे पॉट है। तो आज के लिए इतना ही, बाय, सी यू.